आज मैं आपको बताऊँगा आला काड में होटल में हम मटन बिर्यानी कैसे बनाते हैं ये वो मटन है जो मैंने आपको बताया था कि मटन कैसे पका के रखें तो आज इसका इस्तेमाल भी करके बताऊँगा आपको आपने क्लीन रेप के साथ ही मैक्रो माल लेना है मैं भी इसको मैक्रो माल लूँगा मैक्रो आप जादा से जादा दो मिनिट मालें दो मिनिट में ये एकदम नॉर्मल हो जाएगा क्योंकि ये रैप के अंदर है और सूकेगा भी नहीं तो आप क्लीन रेप के साथ 2 मिनट मैक्रो माल लें इसमें ये है बिर्यानी का राइस ये हम पका के रखते हैं और ऐसे स्टोर करके रखते हैं ये दखिए आपने इसको भी एक पलेट में डालना है और मैक्रो माल लेना है हलका सा पानी छरक के राइस आपने बॉल के हिसाब से लेना है आपका बोल कितना बढ़ा है या आप जिस कड़ाई में पीकप गराते हैं वो कितनी बढ़ी है ये लए राइस कैसे बनाते हैं इसका वीडियो में बहुत ही जल्दी आपको बना के बताने वाला हूँ तो आप इस तरीके से एक पलेट में राइश डालें और हलका सा पानी छिरकें हलका सा मतलब हलका आपको दिखाई देता हूँ छिरक ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा पानी छिरक लें इससे क्या होता है चावल आपके सूकते नहीं है इसको भी आपने मैक्रो मा लेना है एक से दो मिनट ये देखिए मैंने दो मिनट मैक्रो मा रहा है अब आपको दिखा देता हूँ ये कितना सौप्ट और अच्छा हो गया देखिए कैसे स्टीम निकल लिए इसमें सिरफ दो मि पकाया है, क्योंकि clean wrap के साथ मैक्रो मारा है इसलिए, आपको ये अगर un hygiene लगे तो आप डबे में या पिर पलेट में निकालके मैक्रो मार सकते हैं वो आपकी मरजी है और इसमें मैंने 1 मिनिट मैक्रो मारा है, एक मिनिट में राईस हलके से गरम हो जाते हैं तो आप एक मिनिट मारें वो काफ है चूंकि हमने पैन में भी गरम करने rails इसे क्या होता है हलके से सौप्ट हो जाते हैं और अच्छे लगते हैं ये वीडियो उन सब लोगों के लिए जो होटल में काम करते हैं और आलाकार्ट खाना बनाते हैं और जो मेरे फेमली मेंबर बाहर हैं जैसे कनेडा, अमरीका और वो नए-नए इंडेस्टी में आया उनको पता नहीं है कि जालाकार्ट में कैसे बिर्यानी बनाते हैं तो ये वीडियो उन सब के लिए तो आपने वीडियो पूरा देखना है इस क्रीप करकर के ना देखें नहीं तो कई चीजें आप मिस्स कर जाएंगे और आपको मज़ा नहीं आएगा फिर आप ने लेना एक ऐसा पैन और इसको अच्छे से गरम कर लेना है अगर आप नोन श्टिक में बना रहे हैं फिर भी आप अच्छे से गरम करने हैं गरम करने से क्या होता है चावल नीचे चिपकते नहीं है अच्छी तरीके से गरम करने के बाद आप ने इसमें डालना है देशी घी दो चमच डालने आप और उस फिल्स इसको एंपको निए इन अप न रम तो छोड़ार थोड़ा सा जिंजर इडिली और और छौम एहो एक आप ने इसमें डालना है करना चौक मसाला जथा इसको कड़ाय किरे भी बोलते हैं इसका वीडियो में आपको बना के दिखा अगर आपने हमारा वीडियो नहीं देखा चौप मसाला कैसे बनाएं तो आप प्लीज देख लें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा यह देखिए ऐसे डालें और आपने इसको हल्का सा ऐसे भून लेना है अजिए भूने के बाद गैस बंद और आपने इसमें डाल देना है मसाले थोड़ी सी देगी मिर्च नमक कसूरी मेथी पोडर मतलब वो सारे मसाले डालें जो आप मतन पकाने में डालते हैं गरब मसाला जीरा पोडर इलाची पोडर इसको मिक्स करने से पहले आपने इसमें ड करना है चालू और इसको ऐसे मिक्स करने के बाद आपने इसमें डाल देना है मटन इस तरीके से मटन डालने मटन डालने के बाद आपने इसमें डालना है ब्राउन ओनियन यानिके फ्राइ किया हुआ प्याज इसका वीडियो भी आपको डिस्क्रेशन बॉक्स में मिलेगा करें थोड़े से पोदीने के पत्ते जूलियन कटी हुई अधरक और थोड़े से धनी के पत्ते ये सारी चीजें आप डालते हैं मटन पकाने में तो ये सब डालें क्योंकि हम बना रहे हैं मटन बिर्यानी गैस चालू और आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना ही रहिए और थोड़ी देर आपने इसको ऐसे पकाना है ताकि मटन और मसाले सब मिक्स हो जाए अच्छे से ऐसे मिक्स करने के बाद आप एक बाद टेस्ट करने हैं वाह मजा आएगा अज अब 20 से इसमें दिर्यानी की खुस्ववो आने लगी अब आपने कर देना है गैस बंद और यह देखिए कितनी अच्छी तरीके से पकाए ये चीज का भी आपने ध्या रखना है ऐसे ही पकाना है और पानी ना डाल दें आप, उसके बाद आपने इसमें डाल देना है चावल, चावल डालने के बाद फिर से आपने पोदी ना डालना है, फ्राई की हुई प्याच, ये दो चीज़ां फिर से थोड़ी थोड़ी डालें, और एक चम्मच देशी घी, थोड़ गरमें रेकी सेट हो चुकी है अब आपनी क्या करना है और इसको मिला लेना आइछ अब सब्स इस तरीके से मिलाना है आठ रेक्ट करदेंना ऑग कर दें और बंद बिर्यानी बण के त्यार हो गई ये देखिए एक दम सांदार अब आपने इसको डाल देना है जिस चीज में आप पीक अप कराएंगे उसके अंदर चाहें वो बॉल हो कड़ाई हो कुछ भी हो सकता है उसमें आप इसको डाल देखिए कितनी बड़िया बिर्यानी हो चुकी है खुस्पू की कोई कमी नहीं है क्योंकि चावल हम बिर्यानी की ही तरह दम मारके रखते हैं मटन भी आपने देखा था मैंने कैसे पकाया है तो हम ऐसे बनाते हैं आला काड में बिर्यानी अब मैं डाल दूगा बॉल के अंदर आपने इस तरीके से उठाने चावले देखिए प्यार से और ऐसे डाल देना है यह देखिए आपको बहुत मज़ा आने वाला है बिर्यानी खाके क्योंकि बनी इतनी अच्छी है अब हम इसमें करेंगे गानिस गानिस करने का आपको तरीका बता रहा हूँ आपने इसमें डालने हैं पोदीने के पत्ते तोड़ के डालें यह दखिए इस तरीके से उसके बाद फिराई किया हुआ प्याच और इसकी खुस्बू में चार चांद लगाने के लिए जैसे लोग बोलते हैं आपने सुनागा कि यार मैंने दिल्ली में खाना खाया और जलंदर तक हातों से खुस्बू नहीं गई तो आपने डालना है थोड़ा सा पिंच चौफ इलाइची पोडर इससे क्या होता है बो भी बता दे रहा हूँ जैसे यह गेस्ट के सामने जाएगा उसको बहुती अच्छी खुस्बू आएगी तो लगेगा कि हार क्या खाना बनाया है मज़ा आ गया एक दो बूंद गुल स्क्राइब करें तक कि हमारी फेमली थोड़ी सी बड़ी हो जाए आज मैं आपको अपनी सकल नहीं दिखाऊंगा उसका रीजन यह मेरी आख लाल हो चुकी है तो आज आपको मेरी सकल देखने को नहीं मिलेगी लेकिन खानने का टेस्ट वो ही है चैनल भी आपका अपना है तो आप हमारे चैनल को प्लीज प्लीज सस्क्राइब जरूर करें